Hello everyone, my name is Meet. आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम लेटेस्ट दो से तीन अपडेट डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें रेलवे के दो अपडेट जो है उसके नोटिफिकेशन रिलीज़ किए जा चुके हैं, इवन अप्लाई करना भी स्टार्ट हो चुका है। और एक ऐसा अपडेट हम डिस्कस करने वाले हैं, काफ़ी सारे कैंडिडेट के दो दिन से कमेंट्स आ रहे हैं उसके बारे में, जो कि T C T T E goods guard का अपडेट है आपको, जिसमें बताया जा रहा है कि आप अप्लाई कर सकते हैं नेक्स्ट वीक से, उसके लिए भी हम बात करेंगे। सो, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना। अगर आप चाहते हैं इसी तरह से हर एक अपडेट आप तक टाइमली पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइमली पहुंच जाए। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा काफ़ी सारे नए डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, सिटी या डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.glory.com पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और आप देख भी पा रहे हैं। आप इसको डायरेक्टली गूगल पे भी टाइप कर सकते हैं, फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आप चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइमली पहुंच जाए। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए डायरेक्टली बात करेंगे अपडेट के बारे में। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे थर्ड अपडेट के बारे में, जो कि रेलवे की तरफ से आ चुका है। है तीनों रेलवे की अपडेट। एक ऐसा अपडेट है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, बहुत सारे कैंडिडेट को डाउट है, कमेंट्स आ रहे हैं, हम उसके लिए भी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जो फर्स्ट अपडेट है, थर्ड अपडेट से एक्चुअली हम स्टार्ट करेंगे, जो थर्ड अपडेट आया हुआ है रेलवे का। इसके लिए अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है इन वैकेंसीज के लिए। इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से बिलोंग करते हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, और फ्रेशर कैंडिडेट है वो एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, because exam कोई नहीं होने वाला, डायरेक्ट आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है, इवन इंटरव्यू भी आपकी नहीं होने वाली है। तो इसमें अगर हम बात करें कौन-कौन किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक आपको सेम रिक्रूटमेंट का मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करके लास्ट में आपको मिल जाएंगे रिक्वायर्ड लिंक। रिक्वायर्ड लिंक में पहला आप लिंक देख पाएंगे अप्लाई ऑनलाइन का, और वहाँ पे आपको क्लिक करना है। सिंपली फर्स्ट स्टेप आपको जो रहेगा that is registration. किसी भी जॉब के लिए आप अप्लाई करें, रजिस्ट्रेशन मस्ट होती है। उसके बाद सेकंड जो आपका स्टेप रहेगा, आपको सिंपली लॉगिन करना है। लॉगिन करके अपनी डिटेल्स सारी फिल करनी है, जैसे कि अपना name, qualification, contact number, father name, आपका एड्रेस क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस क्या है, परमानेंट एड्रेस क्या है आपका, ईमेल आईडी, आपने क्वालिफिकेशन कब अपनी पास आउट की है and other required information fill करके जस्ट आपको सबमिट कर देना है। इसी स्टेप को फॉलो करते हुए आप अप्लाई करें कि कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। सैलरी मेंशन नहीं की है, एज पर नॉर्म्स आपकी फर्स्ट अपडेट के लिए रहने वाली है। इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी की अगर हम बात करें, जनरल ओबीसी के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, S C S T P W D के लिए कोई फ़ी नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो eighth pass, tenth pass, twelfth और आईटीआई कैंडिडेट एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं वैकेंसीज की बात करूँ तो इसमें टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों वैकेंसीज आई हुई हैं। जैसे जो पहली पोस्ट है फिटर की है, वेल्डर की है, मशीनिस्ट, कारपेंटर, इलेक्ट्रिशियन, पेंटर, इसके अलावा वायरमैन और मैकेनिक की वैकेंसीज आउट की गई हैं, जिसमें 1600 प्लस वैकेंसीज है जो आउट की गई हैं। और इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर हम बात करें, कोई एग्ज़ाम नहीं है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी क्लियर किया। आपके क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंगली मेरिट लगेगी, उसी के बेसिस पे आपकी इन वैकेंसीज के लिए सिलेक्शन होने वाली है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं जो सेकंड अपडेट है उसके बारे में, वो भी रेलवे का ही है। उसके लिए भी अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। बहुत ही बढ़िया सैलरी भी आपको पे की जा रही है। इसके लिए अगर हम बात करें सैलरी की तो इसमें चार टाइप की वैकेंसीज है। एक ऐसी पोस्ट है जिसमें आपकी लेवल थ्री के अकॉर्डिंगली सैलरी रहने वाली है, जो कि आपकी twenty one thousand seven hundred से sixty nine thousand one hundred रहने वाली है। सेकंड जो अपडेट है उसके लिए आपकी नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से sixty three thousand two hundred salary रहने वाली है। और जो थर्ड है उसमें आपकी लेवल फोर के अकॉर्डिंगली मीन्स ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से फाइव हंड्रेड से एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड आपकी पर मंथ सैलरी रहने वाली है। इसके अलावा नेक्स्ट जो पोस्ट है उसमें लेवल फाइव के अकॉर्डिंगली ट्वेंटी नाइन थाउजेंड two hundred से नाइन्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड आपकी पर मंथ सैलरी रहने वाली है। अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ, आप ट्वेल्थ पास है, एलिजिबल है, या आपने ग्रेजुएशन की हुई है, किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। इसमें अगर आप जनरल या ओबीसी कैंडिडेट आपको 500 एप्लीकेशन फ़ी पे करनी है, जिसमें से 400 आपके रिफंडेबल रहेगी जो आपका आफ्टर एग्ज़ाम होगा उसके बाद। उसके बाद हम बात कर रहे हैं S C, S T, ex serviceman women candidate के लिए 250 एप्लीकेशन की फ़ी है, जो कि टोटली रिफंडेबल है, इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है। और ये जो वैकेंसीज आउट की गई हैं, आपकी जो फ़ी इसमें रिफंड होने वाली है जब आपको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसके बाद होगी, एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, because ये वाली जो वैकेंसीज इन्होंने आउट की है अंडर स्पोर्ट्स कोटा ये वैकेंसीज आउट की गई है। ये तो थे दो अपडेट। अब हम बात करते हैं थर्ड अपडेट के बारे में। बहुत सारे कैंडिडेट के कब से कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत परेशान हो चुके हैं कैंडिडेट। कमेंट्स आ रहे हैं कि railway TC TTE goods guard की वैकेंसीज आपको बताई जा रही है थ्री थाउजेंड, जिसमें एज लिमिट आपको बताई जा रही है मिनिमम 18 मैक्सिमम 42 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। प्लस रिलैक्सेशन आपको दिया जा रहा है। इवन आपको ये तक बताया जा रहा है कि इसमें एग्ज़ाम नहीं होगा, जो इम्पॉसिबल है। सबसे पहले मैं आपको अपडेट दिखा देती हूँ कौन सा ये अपडेट है। देख पा रहे हैं ये न्यूज़पेपर है जो जिसकी कटिंग वायरल हो रही है। रेलवे में 3000 टीसी और 1000 गुड्स गार्ड होंगे भर्ती। इसमें पूरा जो अपडेट बताया जा रहा है, सरकार रेल सुरक्षा वर्ग में ग्रुप सी में नब्बे रिक्त पदों पर भर्ती की घोषणा के बाद अब टिकट कलेक्टर और गुड्स गार्ड की भर्ती करने जा रही है। इसके बाद इन्होंने यहाँ पर यह भी बताया कि मार्च के बाद 3000 टीसी और 1000 गुड्स गार्ड की भर्ती संबंधी अधिसूचना जारी कर सकता है और इसके लिए बारहवीं पास और ग्रेजुएट अप्लाई कर सकेंगे। इसके अलावा इन्होंने बताया कि एक अधिकारी ने बताया कि बुकिंग क्लर्क, पूछताछ और रिजर्व क्लर्क सहित रेलवे अस्पताल फार्मासिस्ट के पदों पर भर्ती की जाएगी। इसके अलावा ग्रुप सी के कुछ अन्य पदों पर भर्ती की जाएगी। रेलवे में मार्च से 6000 से अधिक भर्ती होने की उम्मीद है। सुरक्षा वर्ग के 90,000 के बाद व्यवहारिक व तकनीकी दिक्कतों को रोक। और आपने देखा ये वाला अपडेट है जो वायरल हो रहा है, बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट्स आ रहे हैं। ये भी बताया जा रहा है ट्वेल्थ पास एलिजिबल है और ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। चलो एलिजिबिलिटी तो यही है, बट अगर आप इनकी ऑफिशियल साइट पर भी जाएंगे Railway Recruitment की, इंडियन रेलवे की, वहाँ पर भी के लिए टीसी व अन्य पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की जाएगी। कुछ इस तरह का अपडेट, इवन शॉर्ट अपडेट भी आपको कहीं भी, भी नहीं देखने को मिलेगा। ये बहुत ही पुराना शायद कोई न्यूज़पेपर है जो अभी वायरल किया जा रहा है, मे बी because मैंने इस हर जगह पे चेक किया, कोई भी ऐसा अपडेट लेटेस्ट नहीं आया है जहाँ पे आपकी टीसी की रिक्रूटमेंट का अपडेट आने वाला है। जब भी आएगा ये अपनी ऑफिशियल साइट पे ही अपडेट करेंगे, तो ऐसी चीज़ों से आप दूर रहिए, अवेयर रहिए। ये फेक न्यूज़ अभी तक आप मान सकते हैं। जब भी आएगा मैं हमेशा की तरह आपको सबसे पहले बताऊंगी ही। बाकी जो दो अपडेट मैंने आपको बताई है उसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हैं, उस पर क्लिक करके उन वैकेंसीज़ के लिए अगर आप एलिजिबल हैं अप्लाई आपको ज़रूर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइमली पहुंच जाए। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.